Hello friends, welcome to our YouTube channel Astrology Tips Hindi में आज की वीडियो फाल्गुन पूर्णिमा 2023 6 या 7 march, इसी दिन है होलिका दहन। फाल्गुन पूर्णिमा की पूजा कैसे करें, आज रात चांद को देखकर जरूर करें ये उपाय। हिंदू धर्म में पूर्णिमा व्रत का विशेष महत्व बताया गया है। बता दें कि प्रत्येक वर्ष पूर्णिमा तिथि 12 बार आती है और प्रत्येक पूर्णिमा तिथि का अलग अलग महत्व होता है। Sanatan Dharma में फाल्गुन की पूर्णिमा का विशेष महत्व बताया गया है, क्योंकि इस दिन होलिका दहन और Lakshmi jayanti का पर्व मनाया जाता है। फाल्गुन पूर्णिमा के दिन स्नान, दान, भगवान सत्यनारायण और माँ लक्ष्मी जी की पूजा का विधान है। पूर्णिमा तिथि के स्वामी चंद्रदेव माने जाते हैं, इसलिए कहा जाता है कि फाल्गुन पूर्णिमा पर चंद्रमा को अर्घ्य देने से मानसिक कष्ट दूर होते हैं। फाल्गुन पूर्णिमा का व्रत रखकर भगवान विष्णु जी की पूजा करने वाले जातक को अपने जीवन के सभी संकटों से छुटकारा मिलता है। आइए जानते हैं फाल्गुन पूर्णिमा की तिथि, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इस दिन किए जाने वाले महा उपायों के बारे में। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। 2023 में कब है फाल्गुन पूर्णिमा? फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि की शुरुआत होगी 6 march को शाम चार बजकर सत्रह मिनट से। पूर्णिमा तिथि समाप्त होगी 7 march को शाम छह बजकर नौ मिनट पर। उदय तिथि के अनुसार 7 march को ही फाल्गुन पूर्णिमा का व्रत रखा जाएगा। चंद्रोदय का समय रहेगा 7 march को शाम छह बजकर उन्नीस मिनट पर। स्नान का मुहूर्त रहेगा 7 march को सुबह पाँच बजकर सात मिनट से सुबह पाँच बजकर छप्पन मिनट तक। लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त रहेगा प्रातः बारह बजकर तेरह मिनट से एक बजकर दो मिनट तक। 8 march को लक्ष्मी पूजा के लिए मध्यरात्रि का समय उत्तम माना जाता है। होलिका दहन 7 march को मनाई जाएगी और होलिका दहन का मुहूर्त रहेगा 7 march को शाम छह बजकर इकतीस मिनट से रात्रि आठ बजकर अट्ठावन मिनट तक। जानते हैं फाल्गुन पूर्णिमा की पूजा विधि के बारे में। फाल्गुन पूर्णिमा के दिन जातक को किसी तीर्थ स्थल पर जाकर स्नान करना चाहिए। यदि आपके लिए तीर्थ स्थल पर स्नान करना संभव ना हो तो नहाने के पानी में कुछ बूंदें गंगा जल की डालकर घर पर भी स्नान आप कर सकते हैं। अब स्नान के पश्चात सूर्य मंत्र का उच्चारण करते हुए सूर्य देव को अर्घ्य देना चाहिए। इस दिन भगवान विष्णु जी के नरसिंह अवतार की पूजा की जाती है। नरसिंह भगवान जी की गुड़, माला, पुष्प, गुलाब व नारियल आदि सामग्रियों से पूजा करें। मान्यता है कि फाल्गुन पूर्णिमा के दिन सच्चे मन से नरसिंह भगवान जी की पूजा करने से जातक के जीवन में चल रही सभी समस्याओं का अंत होता है और उसे सुख की प्राप्ति होती है। इस दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी जी की भी पूजा अवश्य करें। फाल्गुन पूर्णिमा का व्रत रखने वाले जातक शाम को सूर्यास्त के बाद व्रत का पारण करें। पूर्णिमा तिथि में रात में चंद्रमा निकलने के बाद चंद्रदेव का विधिवत धूप दीप आदि से पूजन करें और चंद्रमा को अर्घ्य दें और अगले दिन अपनी इच्छा और सामर्थ्य अनुसार ब्राह्मणों को दान दक्षिणा दें। फाल्गुन पूर्णिमा पर करें ये उपाय। फाल्गुन पूर्णिमा के दिन जातक को ब्रह्म मुहूर्त में स्नान आदि के बाद तुलसी की पूजा करनी चाहिए। मान्यता है कि इससे माँ लक्ष्मी जी का घर में निवास होता है। फाल्गुन पूर्णिमा के दिन भगवान सत्यनारायण की कथा जरूर करें। मान्यताओं के अनुसार फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि पर ही समुद्र मंथन से माता लक्ष्मी अवतरित हुई थी।
इसीलिए इस दिन को लक्ष्मी जयंती के रूप से भी जाना जाता है। अतः भगवान विष्णु जी और माँ लक्ष्मी दोनों की कृपा पाने के लिए यह दिन विशेष पुण्यकारी माना जाता है। संकटों से मुक्ति, धन, सुख समृद्धि, उत्तम स्वास्थ्य की प्राप्ति के लिए फाल्गुन पूर्णिमा के दिन श्री हरि विष्णु जी और माँ लक्ष्मी जी की एक साथ पूजा अवश्य करें। इसके अलावा फाल्गुन पूर्णिमा की तिथि पर दान करने से धन, वैभव और सुखी जीवन का आशीर्वाद मिलता है। फाल्गुन पूर्णिमा की रात्रि चंद्रमा की पूजा जरूर करें, क्योंकि इस दिन चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं के साथ आसमान में उदित रहता है और इस दिन चंद्रमा की किरणें जातक को गंभीर रोग से मुक्ति दिलाती है। साथ ही जातक का अपने मन पर नियंत्रण रहता है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। आगे के ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.